हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti IAS के इंडेप्थ प्रोग्राम में। मैं हूं केवल आपके सामने। आज हमारा जो चर्चा का विषय है वह यह है कि Aadhaar कार्ड का जो डेटाबेस है उसे वोटर आई कार्ड से लिंक करने से आखिर क्या विवाद हो रहा है, आखिर इस विवाद के पीछे की वजह क्या है और इससे जुड़े हुए क्या-क्या आयाम हैं, इस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले लेकिन एक जरूरी सूचना, जरूरी सूचना यह है कि आईएएस प्रीलिम्स की जो तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थी, उन्हें पेपर टू यानी कि सीसैट के लिए भी तैयारी करने की आवश्यकता तो है ही। इस तैयारी को अंतिम रूप देने के लिए और अच्छा करने के लिए आपके लिए कोर्स शुरू होने वाला है चार नवंबर से, जिसकी फीस है दस हजार रुपए। इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं आपको बता देता हूं कि ढाई महीने का यह कोर्स है और इस कोर्स में आपको डेढ़ सौ से भी अधिक घंटे की कक्षाएं मिलेंगी और एक साल तक आप इस कोर्स को कई बार किसी भी टॉपिक को, किसी भी वीडियो को कई बार देख सकते हैं, यानी कि असीमित बार देख सकते हैं। और कोई भी डाउट हो तो उस डाउट का, उस संशय का निवारण भी किया जाएगा। साथ में पुस्तक भी मिलेगी और साथ में सी सेट टेस्ट सीरीज भी आपके लिए निःशुल्क होगी। तो जल्द से जल्द इस छूट का लाभ उठाएं और इस कोर्स को ज्वाइन करें। चार नवंबर से क्लास है। अब आते हैं हम आज की खबर पर। खबर यही है और सवाल आज की खबर के हेडलाइन पर भी है कि आखिर Supreme Court में याचिका क्यों दायर की गई है Aadhaar कार्ड के जो डेटाबेस है उसे वोटर आई कार्ड से लिंक करने के मामले में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हम आज क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले जानेंगे कि यह जो खबर है Aadhaar कार्ड डेटाबेस और Voter ID card के लिंकेज की, यह चर्चा में क्यों आई और यह याचिका वाली बात से चर्चा में आने के पीछे की वजह क्या थी। फिर हम देखेंगे कि आखिर Aadhaar-Voter ID लिंकेज आखिर क्या है और क्या इसके मायने हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि सरकार की तरफ से क्या इसके पक्ष में तर्क दिया जा रहा है, क्यों इसे महत्वपूर्ण बताया जा रहा है। साथ ही याचिका दायर करने वाले के लिए जिसने याचिका दायर की है उसके क्या दलील है, उसके क्या पक्ष है, उसको देखेंगे। Aadhaar को वोटर आई कार्ड से जोड़ने से संबंधित जो भी चिंताएं एवं चुनौतियां हैं वो अभी देखनी पड़ेंगी। आखिर जिस वजह से याचिका दायर की गई है जरूर कुछ कारण होंगे, उन्हें विस्तार से समझेंगे। उसके बाद देखेंगे आगे की राह क्या हो या क्या होनी चाहिए और अंत में एक अभ्यास प्रश्न जो आपकी इस विषय पर पकड़ को और करेगा मजबूत। तो चलिए शुरू करते हैं कि आखिर चर्चा में क्यों है। तो मैंने आपसे जैसे कि बताया कि विवाद क्या है, Aadhaar डेटाबेस को Voter ID card से लिंक करने की बात पर Supreme Court में याचिका दायर की गई है और Supreme Court ने इस याचिका को स्वीकार कर लिया है और केंद्र सरकार को नोटिस भी भेज दिया है। इस वजह से यह बात जानना जरूरी हो जाती है कि आखिर जब नोटिस भेज दी गई है, याचिका को स्वीकार कर लिया गया है, तो अब जानते हैं कि क्या-क्या है महत्वपूर्ण बातें।
तो सबसे पहले पृष्ठभूमि पर आते हैं कि आखिर यहाँ यानी कि विवाद की स्थिति के पहले की पृष्ठभूमि क्या थी। तो दिसंबर 2021 में केंद्र सरकार ने, वर्तमान की जो केंद्र सरकार है उसने चुनाव कानून में संशोधन विधेयक लाया और उसे पारित किया 2021 में दिसंबर में। इसको कानून को पारित करने के बाद कहां-कहां संशोधन हुआ? लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। यहां पर एक इस अधिनियम में महत्वपूर्ण धारा बदली गई जो कि थी तेईस चार, जिसमें कहा गया कि एक निर्वाचक पंजीकरण अधिकारी को, यानी कि एक अधिकारी होगा निर्वाचक पंजीकरण अधिकारी, वह होता भी है, वह अगर सत्यापित करना चाहता है या स्थापित करना चाहता है कि हाँ ये जो व्यक्ति है इसका यही नाम है और यही उसकी पहचान है, उसके लिए वह क्या कर सकता है, इस उद्देश्य से उस व्यक्ति को उस अधिकारी के सामने अपना आधार कार्ड प्रस्तुत करना होगा। तो यहां पर क्या बात कहेगी कि आवश्यकता हो सकती है, आधार कार्ड नंबर यानी कि आधार नंबर प्रस्तुत करने की आवश्यकता हो सकती है। आप देख सकते हैं यहां पे साफ-साफ लिखा है हो सकती है, यानी कि बाध्यता इस लाइन में तो समझ में नहीं आती है। लेकिन होता क्या है कि अभी जून 2022 में सरकार कुछ नियम लेकर आती है, इसी कानून से रिलेटेड नियम। उस नियम में एक Form 6B की बात रहती है, Form 6B, और इस 6B में ही कुछ ऐसी बातें लिखी हैं जिससे महसूस होता है कि आधार कार्ड सरकार के द्वारा अनिवार्य करने का प्रयास किया गया है और इसी वजह से यह विवाद उपजता है। तो जानते हैं, पहुंचते हैं क्रम से। सबसे पहले देखते हैं कि Aadhaar-Voter ID लिंकेज कब से शुरू हुआ। तो यह आधार डेटाबेस और वोटर आईडी लिंकेज शुरू हुआ 1 अगस्त 2022 से। इस दौरान हुआ क्या कि चुनाव आयोग के द्वारा अभियान चलाया गया, अभियान चलाया गया। इस क्रम में कुछ जगहों पर ऐसी शिकायत मिली कि आधार कार्ड ना दिखाने पर अधिकारी के द्वारा, पंजीकरण अधिकारी के द्वारा वोटर आईडी कार्ड रद्द करने की बात सामने आई। अब वोटर आईडी कार्ड रद्द करने की बात जब सामने आती है तो यह सवाल खड़ा करता है, क्या आधार कार्ड ना दिखाने से मतदान का अधिकार छिन जाएगा? इसी सवाल पर सरकार के द्वारा बहुत सारी बातें कही गई, स्पष्टीकरण किया गया और सरकार ने कहा कि यह स्वैच्छिक है, अनिवार्य नहीं है और बाध्यकारी भी नहीं है, पूरी तरह से स्वैच्छिक है। लेकिन चूंकि जो नया नियम में आया था उसमें यह ऐसा लग रहा था, ऐसा महसूस हो रहा था कि आधार कार्ड यानी कि आधार नंबर दिखाना अनिवार्य है। वहां तक पहुंचने के पहले अब जानते हैं कि आखिर इस लिंकेज का महत्व क्या है। लिंकेज का महत्व यह है कि अगर हम आधार डेटाबेस को वोटर आई कार्ड से लिंक करते हैं तो उसमें होता क्या है कि इसका कवरेज जो है सार्वभौमिक है, यानी कि भारत में बहुत सारे आपके पहचान पत्र हो सकते हैं, पासपोर्ट हो सकता है, लाइसेंस हो सकता है और भी बहुत सारे हैं। लेकिन यह जो आधार कार्ड है ज्यादातर लोगों के पास आपको मिल जाएगा। तो पूरे भारत में कितने निन्यानवे दशमलव सात जो वयस्क भारतीय आबादी है वयस्क ही तो वोट डाल सकता है। तो उसमें से निन्यानवे दशमलव सात वयस्क भारतीय आबादी के पास आधार कार्ड आज की डेट में मौजूद है। लेकिन अब यहाँ पे बात आती है कि क्या इतना ही काफी है? नहीं, और भी महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे कि यह विश्वसनीय माना जाता है और इसकी लागत भी काफी प्रभावी होती है। विश्वसनीय क्यों माना जाता है? क्योंकि बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण होता है। बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण से आप समझ सकते हैं कि फिंगरप्रिंट को स्कैन किया जाता है, आयरिस स्कैन किया जाता है। इसके अलावा और भी चीजें होती हैं, जैसे रेटिना स्कैन होता है, वॉइस रिकॉग्नाइजेशन होता है, फेस स्कैन होता है, लेकिन आधार कार्ड में ये सारी चीजें नहीं होती हैं। जितनी चीजें होती हैं आपको पता ही है, लेकिन बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण में बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, वो एक्स्ट्रा जानकारी है। अब बात करते हैं कि आखिर इस लिंकेज के महत्व को देखते हुए सरकार ने क्या तर्क दिए हैं। सरकार यह तो कहती है कि बाध्यकारी नहीं है, लेकिन वह यह भी कहती है कि हो तो अच्छा है। जिसके पीछे के तर्क क्या है कि डेटाबेस सटीक हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि अगर बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण होगा तो इससे बेहतर सटीकता क्या हो सकती है। दूसरी बात, अपडेट हो जाएगा, जो डेटा है वह अपडेट हो जाएगा, कहीं कुछ त्रुटि रह गई थी तो वह भी सुधार ली जाएगी। और दोहराव को समाप्त कर लिया जाएगा। दोहराव को समाप्त कर लिया जाएगा मतलब क्या है कि विभिन्न निर्वाचन क्षेत्र में अगर किसी व्यक्ति ने पंजीकृत किया है तो वह नहीं रहेगा, फिर एक ही जगह रहेगा। अगर एक ही जगह पर एक ही निर्वाचन क्षेत्र में एक से अधिक बार कोई पंजीकृत हुआ है तो वह भी नहीं रहेगा और सिर्फ एक ही रह जाएगा। इसका मतलब एक नागरिक एक मतदाता पहचान पत्र, ठीक है, और यह अखिल भारतीय मतदाता पहचान पत्र के रूप में उभर कर सामने आएगा। अगर हम आधार कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मुख्य वजह यही थी कि वह जो है उसका कवरेज है वो जो है बाकी अन्य पहचान पत्र की तुलना में काफी ज्यादा है। अब यह तो सरकार का तर्क है, लेकिन यहां पर याचिकाकर्ता ने जो दलील दी है, दलील में साफ-साफ बताया है कि सरकार एक तरफ तो कह रही है कि अनिवार्य नहीं है, दूसरी तरफ वह अनिवार्यता उसके बनाए नियम में महसूस भी हो रही है। तो उसके दलील में कुछ बातें हैं जिसमें उसने कहा है, जैसे प्रमुख बात यह है कि आधार के अभाव में मतदान से इंकार नहीं किया जा सकता, मत देने का अधिकार किसी का नहीं छीना जा सकता आधार कार्ड के अभाव में, और अगर उसके पास आधार कार्ड है भी तब भी यह अनिवार्य नहीं होना चाहिए। ऐसा कौन कह रहा है? याचिकाकर्ता कह रहा है। उसके अलावा उसने कहा कि आधार कार्ड को केवल तभी अनिवार्य बनाया जा सकता है जबकि किसी को लाभ देना हो, जैसे कि सब्सिडी देनी हो, कोई कल्याणकारी कार्य के लिए जैसे सब्सिडी देनी हो, ठीक है। अब देखिए महत्वपूर्ण बात यह है कि जून 2022 में सरकार ने मतदाता पंजीकरण नियम 1960 में कुछ बदलाव किया और बदलाव के साथ जो नया नियम आया उसमें एक फॉर्म सिक्स आया और Form 6B में यह बात साफ-साफ लिखी गई, जिसमें बताया गया कि आधार संख्या ना होने पर ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट सहित 11 अन्य पहचान प्रमाण पत्र दिखाए जा सकते हैं पंजीकरण अधिकारी को। अब बात यहां पे यही आती है, इसकी भाषा देखिए, भाषा में क्या कह रहा है कि आधार संख्या ना होने पर, यानी कि अगर आधार संख्या है तो वो आपको दिखाना पड़ेगा, जब नहीं होगी उसी के बाद आप कोई दूसरा पहचान प्रमाण पत्र दिखा सकते हैं। तो एक प्रकार से देखा जाए तो यहां पर यह बाध्यकारी महसूस हो रहा है, स्पष्ट नहीं है, स्थिति यहां पर भ्रामक बन रही है। इसी आधार पर इस नियम की आलोचना की गई याचिकाकर्ता के द्वारा और कहा गया कि इस वजह से यह अनुच्छेद 14, 19 और 21 जो भारतीय संविधान में है, यानी कि जो मौलिक अधिकार हैं, उसका क्या करता है, हनन करता है और यह उसके खिलाफ है। इस वजह से इसे असंवैधानिक घोषित कर देना चाहिए इस कानून को और इस फॉर्म को। ठीक है, अब बात आती है कि आखिर इससे जुड़ी हुई क्या चिंताएं हैं, यानी कि क्या चुनौतियां हैं। अगर ऐसा कर दिया जाए सरकार के द्वारा कि एकदम बाध्यकारी बना दिया जाए तो क्या-क्या प्रमुख बातें हो जाएंगी। जैसे कि अस्पष्ट संवैधानिक स्थिति फिलहाल के लिए तो बनी हुई है। जैसे कि अभी 2017 में न्यायमूर्ति के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघ का मामला था 2017 का, जिसमें साफ-साफ एक बात सामने आई थी निजता के अधिकार की। अब यहां पर यह बात सामने आती है, क्या निजता का अधिकार यहां पर फिर लागू हो पाएगा? क्योंकि यहां पर जब आप अपना आधार डेटाबेस किसी को दे रहे हैं तो यहां पर किसी भी प्रकार का स्पष्टीकरण नहीं है कि उसका दुरुपयोग किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, या तो उसके लिए सरकार की तरफ से पर्याप्त स्पष्टीकरण लिखित रूप से नहीं दिए गए। दूसरी बात कि बायोमेट्रिक त्रुटियां भी होती हैं, जैसे कि कुछ वर्ष पहले जब यह एक जगह पर तेलंगाना के आसपास पे यह कार्य हुआ कि लिंकिंग का कार्य शुरू हुआ आधार डेटाबेस का Voter ID card से, तब चूंकि बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन में भी कुछ त्रुटियां थी, और त्रुटियां कितनी थी, लगभग 12% त्रुटियां माना जाता है कि इसमें मौजूद हैं। तो लाखों लोगों का जो हुआ, जो Voter ID card था वो रद्द हो गया क्योंकि पहचान मैच नहीं हुई। तो इस वजह से बायोमेट्रिक त्रुटियां होने की वजह से आधार नंबर को कंपलसरी करना ठीक नहीं लगता है। उसके अलावा आधार केवल निवास का प्रमाण है, यह नागरिकता का नहीं है। इसका सीधा मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं है तब भी यह जानना मुश्किल हो जाएगा कि उसका जो Voter ID card है वह सही है या नहीं है, या उसे किस प्रकार से पकड़ा जाएगा, यह मुश्किल हो सकता है। उसके अलावा जो मुख्य बात, वोट की गोपनीयता का उल्लंघन होने का भी डर बना रहेगा जैसे ही आधार डेटाबेस लिंक हो जाएगा।
अब अगली बात आती है कि आखिर आगे की राह क्या हो। तो आगे की राह में आपको यह बात याद रखनी है कि जरूरी है कि सरकार पहचाने कि आखिर कौन-कौन सी चिंताएं हैं, कौन-कौन सी चुनौतियां हैं जिन्हें समाप्त करना होगा, जिनकी वजह से लोगों के मन में यह डर बन सकता है कि वोट देने से उनकी गोपनीयता जाहिर हो जाएगी। अगली बात कि सरकार को जो Form 6B है, जहां पर यह साफ-साफ समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं बाध्यता बन जाती है Aadhaar कार्ड को दिखाने की, तो वह नहीं होनी चाहिए, यानी कि इसमें सुधार होना चाहिए, इसे स्पष्ट करने की और भी आवश्यकता है। और अंतिम और महत्वपूर्ण बात यह है कि एक डाटा यानी डेटा संरक्षण कानून आना चाहिए। डेटा संरक्षण कानून क्यों आना चाहिए? जिससे यह तय हो सके कि किसी भी डेटा का दुरुपयोग, जो भी आपका निजी डेटा है उसका उपयोग किसी के द्वारा गलत तरीके से नहीं किया जाएगा। सरकार की ही कोई इकाई क्यों ना हो, उसके द्वारा भी नहीं किया जाएगा, उसकी सुरक्षा बनी रहे, इस बात का ध्यान रखने के लिए इस कानून की आवश्यकता बनी हुई है। तो यह है आज का हमारा टॉपिक और इससे जुड़ा हुआ अब हम देखते हैं एक प्रश्न। तो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा मामला निजता के अधिकार से संबंधित है? आपके ऑप्शन है लिली थॉमस बनाम भारत संघ, के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघ, नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ और इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ। आप अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें, यह हमें और प्रेरित करता है आपके लिए अच्छा करने के लिए। उम्मीद है कि यह आज का विषय आपको बहुत पसंद आया होगा और यह इनडेप्थ प्रोग्राम भी आपको बहुत पसंद आ रहा होगा। अब एक महत्वपूर्ण बात यह है कि ना सिर्फ इस चैनल पर इनडेप्थ प्रोग्राम आता है, इसी की तरह कुछ और प्रोग्राम आते हैं, जैसे इनफोकस आता है सुबह 9 बजे और शाम को 6 बजे innews प्रोग्राम आता है, उसमें भी इसी प्रकार खबरों पर विस्तार से चर्चा की जाती है। तो कल सुबह 9 बजे जो इनफोकस प्रोग्राम आने वाला है उस पर चर्चा की जाएगी एक उल्कापिंड की, जिसे कि कहा जा रहा है प्लेनेट किलर एस्टेरॉइड। तो इसको विस्तार से जानने के लिए आप सुबह 9 बजे Drishti IAS चैनल पर विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबा दीजिए, जिससे कि कोई भी महत्वपूर्ण वीडियो जो आपकी तैयारी को और बेहतर कर सकता है वह आपसे छूट ना जाए। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।